रियांच बहुत दिनों से बोल रहा था कि मफिन्स बनाओ मफिन्स बनाओ लेकिन क्यूंकि यह जंक फूड है तो मैं जल्दी नहीं मान रही थी लेकिन काफे दिन हो गए थे तो अब तो बनाना बनता ही है तो चलिए आज बनाते हैं तो सबसे पहले घर में यह चोकलेट रख मने ऊबना है उनका यूज करके मफिन्स बनाने वाली हो तो मैंने एक कप मैदा ले लिया है अब एक बाउल में नहीं च्हणनी रख दी थी और उसमें हम एक कप मैदा ढाल देंगे और अब हमएं चाहिए पिसी हुई-चीनी तो करीबन हाफ कप पिसी हुई-चीनी की इसमे आप किसी भी ब्रैंड का कोको पाउडर यूज कर सकते हैं ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है तो हमें चाहिए टोटल 4 टेबल स्पून कोको पाउडर अब इसी के साथ में इसमें हमें चाहिए बेकिंग एजिन्स तो एक छोटी चमच, 1 टी स्पून बेकिंग पाउडर इसमें में डाल रही हूँ और 1 बाइ 4 टी स्पून बेकिंग सोडा अगर आप बेकिंग करना पसंद करते हैं तो मेजरिंग स्पून और मेजरिंग कब जरूर खरीद ले और हाँ एक मेजरिंग स्केल भी खरीद लीजे दो सो से तीन सो रुपए तक का आता है काफी एजी हो जाता है किचिन में कुछ भी बनाना अब बस चान लीजे अब जो पिसी होई चीनी थी ना वो काफी दिन की थी ना तो उसके ना गुल्ठिया बन गई थी तो चानने से वो सब खतम हो जाता है तो चानने के काफी सारे बेनिफिट है चानेगा जरूर अपने ड्राय बैटर को चलिए ड्राय बैटर हमारा रेडी है अब हम तियार करते हैं अपने वेट इंग्रीडियन्स एक बोल में मैं यहाँ पर ले लेती हूँ दूद यह मैं 3x4 cup दूद ले रही हूँ और जो दूद है नॉर्मल रूम टेंपरेचर पर होना चाहिए ना जादा थंडा ना जादा गरम अब यहाँ पर हमें चाहिए बटर मैं यहाँ पर सॉल्टेट बटर ले रही हूँ 3 टेबल स्पून अगर आप यहाँ पर अन्सॉल्टेट बटर डालते है तो आपको साथ पर थोड़ा सा नमग भी डालना पड़ेगा इसलिए सॉल्टेट बटर ही सही चलिया आप ना गर आपसे बोला था नॉर्मल रूम टेंपरीचर पर होना चाहिए हलका सा थंडा लग रहा था मुझे दूर तो मैंने इसे माइक्रोव कर लिया है 30 सेकेंट के लिए ये मैंने मेंट कर लिया है एक बारी बस इसे हम विस्क कर लेंगे ताकि बटर और मिल्क एक साथ मिक्स हो जाए अलग अलग ना रहे हैं अब अपने खजाने से मैं निकाल लेती हूँ वणील एसंस ये मिला खजाना है एसंस और फूट कलर्स का कभी-कभी यूज्ज करती हूँ लेकिन काफी काम की चीज़े हैं अब मैं यहाँ पर उन टी स्पून वनीला एसंस जाल रही हूँ और साथ म इसमें हम डालेंगे वन टेबल स्पून विनेगर विनेगर डालने से अगर आप चॉकलेट कपकेक्स या मफिन बना रहे हैं बहुत अच्छे बनते हैं उसमें बहुत अच्छा मतलब फ्लफीनेस आ जाती है अब हम हमारे वेट इंग्रीडियंट्स को ड्राइ इंग्रीडियं नहीं डेवलप कराना है मैदे को आप जितना माडेंगे या जादा मिक्स करेंगे उतना जादा ग्लूटन बनता है अब मुझे थोड़ा सा गाड़ा लग रहा था बैटर तो यहां पर मैंने टू टेबल स्पून तूद और डाल दिया है और बैटर बिल्कुल रेडी है दे तो तेल या गी का भी यूज़ कर सकते हैं इवन मफिन्स बनाने में भी आप तेल का यूज़ कर सकते हैं चलिए क्रीस हो गया है अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा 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 अमारा बैटर थोड़ा थोड़ा पहले फिल करेंगे क्यों क्योंकि जो हमने चॉकल कर दिया है अब बारी है इसे पकाने की उससे पहले रियांश को हम नीचे उतार देंगे क्योंकि अब हमें करना है गैस का काम अब गैस की जो फ्लेम है वह हम बिल्कुल धीमी रखेंगे और फिर इसके उपर हम हमारा अपम पैन रखेंगे और इसे हम धग देंगे और 10 मिनित बाद यह हमारे अच्छे तरीके से पक गए थे अब इसे टर्न करना था तो आप या तो टूथपिक की हैल से टर्न कर सकते हैं मैंने क्या किया एक स्पून में थोड़ा सा बटर लगाया ताकि बिल्कुल भी स्टिक ना हो हमारे मफिन्स स्पून में और फिर इन्हें एक एक अब तर्न कर दिया बिल्कुल वैसे ही जैसे हम अब पे टर्न करते हैं और यह मफिन्स ना बहुत अच्छे बने थे जब यह पग गए थे तो मैंने एक प्लेट में निकाला लेकिन फिर मुझे लगा प्लेट में निकालने सच्छा एक जाली में निकाल दू ताकि यह सौग तो बस मैंने कपकेक मोल्स में इन्हें फिल कर दिया है और इन्हें सुन्दर दिखाने के लिए मैंने जो चॉकलिट हमने कट करके रखी थी वही उपर से डाल दी है और बस अब बारी है इन्हें पेक करने की इन्हें ना मैं माइक्रोवेव में बेक कर रही हूं और माइक्र में कम यह जादा हो सकता है तो 15 मिनिट बाद आप चेक कर सकते हैं अगर हो गया है तो निकाल लीजिए नहीं हुआ है तो 2-3 मिनिट के लिए और रख दी और रियां से बिल्कुल वेट नहीं हो रहा था उसे लग रहा था कब बस यह बेख हो जाए और इनने मैं खा लूँ चल लगते हैं ऐसा लगता है बस नूफॉल हो गई हो और उपर से चॉक्रिट सिरप आपकी चॉइसे डाला चाहते हैं तो डाल सकते हैं स्किप करना चाहते तो स्किप कर सकते हैं और भाई हम जैसे चटोरों को तो यह सब चीज़े बहुत अच्छी लगती है डेफिनिटली मांगते भी होंगे कि बनाइए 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 आपके बच्चे आप से किसी इसकी फर्माइश करते हैं यह भी मुझे जरूर बताइएगा कॉमें सेक्षन में चलिए यह हमारे बेख हो गए थे तो मैंने इन्हें निकाला अब इसे टेस्ट करना था तो मैंने एक अब देख रहे हैं यह मुझे जरूर बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं हो रहा था तो मैंने गर्म-गर्म में ही इसे डीमोल किया तो यह हलका साना पेपर में रगे रह गया और अंदर का टेक्शर देखे बिल्कुल वो डेंस टेक्शर है जो की मॉफिन्स में होता है और ब्र अब देखे बिल्कुल